हेलो दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूटू चैनल ट्रकी डोज में तो अभी तक हम दो सिप्लिस लपोर्टेट की सारे केसिस कर चुके हैं और फिक्स में के भी एकाद केसिस कर चुके हैं कुछिस के बागी हैं तो चलिए डिसकस करते हूं उनको तो आज के अच्छा हम के कि और पूरे लेन्थ पहूर के यूड्र कर रहा है है तो आज कि कि का एक केस देखेंगे जिसमें दिन अपर लेंद पर यूघ्न कर रहा है कि अगर इसका लेंथ एल है तो इसके पूरे लेंथ पे यूडियल एक्ट कर रहा है प्रिस्टिए इसकी इंटेंसिटी को डबलू बोल देते हैं इसका युनित कुछ भी सबसेंगे इसकी मैचनिजंब करेंगे कि लिए प्लश्टिक हो करवाने के लिए उसमें सबसे पहले नमरे फाल-टॉच सक दो करेंगे तो टो में यह सब बसेशपूर के लिए हम कि जब कोई horizontal लोड कि किसी भी इंप तो यह वर्टिकल लोड के लिए जब लोग इस ट्रीकल लोड के लिए जब हम लोग इस्ट्रीक डिगरी इंडेटमेसी को फाइड़ करते हैं तो यह तो यह तो यह पिछली लेक्शे में अगर नहीं देखें तो जाकर उसको देखिए उस इस ट्रीक्शे में हमको यह पायत लगा कि दो नंबर ओफ फिंज करने पड़ेंगे उस ट्रीक्शे को डिटर्मिन बनाने के लिए कहने का मजब डिटर्मिन वैसा इस ट्रीक्शे होता है जिसमें सारे रियेक्संस को अम लोग इक्लीव एक्शन की मदर से फाइड़ कर सकते हैं तो वह डी कश्टनल ऑचाने के लिए को सबयेंगे प्लास्टिक मेकनीजर करा ने के लिए प्लास्टिक मेकनीज़् कराने के लिए युद्व рьभाने के लिए को hemisphere द्यूनी आने पड़ेंगे उस टूतरछी हनवा वाने कोुट्स निक्ट्रीन ने हुशा प्लक्शे को करने के लिए उसके बाद नंबर आफ इंज को देखेंगे कि लोकेशन कहा होगा वह तीन हिंज कहां कहां बनेंगे तो उसको देखने के लिए कि लोकेशन फिंज को देखने के लिए हम लोग बेंडि मोमिन के सारा लेते हैं क्योंकि लोकेशन फिंज और नंबर फिंज का सेपरेट लेक्ट्ष हैं हमारे पास अगर उसको नहीं देखें तो जा के देखिए वहां से क्लियर कटा को समझ में आगा कि लोगन फिंज को किसिस कर रहे थे अब हम उसका टफ किसिस करेंगे क्योंकि जो हमारा जो हिंज बने का सेक्वेंस अब नजर आएगा कहने का मताब वो तीन हिंज जो पिछले क्लास में देखे थे जो पॉइंट लोड के अंदर बन रहा था फिक्स बीम के वो सारे हिंज अभी तक सारे या त सब्सक्सक्रम से करके सेक में हिंज बनेंगे तो सेक्वेंस बनेंगे पिस देखने के लिए अब उसके इनलिटीस अपन होने वाला है तो देखिये का ऐसे होता है तो हम दो क्या करेंगे इसकी इसके बीमडीका उसका इसिशिऌकर इक to sit का वह स्ट्रक्चर का पार्ट है उसमें जाकर देखिएगा आप यहां तक आ गया है मतलब इसका मतलब स्ट्रक्चर अनलिस और स्ट्रेंट अपने खतम कर चुका है तो चलिए हम लोग इसके बीम्ड को डाइटरी डॉप कर देते हैं तो जब इसका बीम्ड कीजिएगा इसका बीम्ड कुछ Chili कर दिल लगा हुआ है तो इसका बीम्डि को में रौकर लिया है अब इसके ब्म में क्यों और की तो मार करते हैं कि कहां कहां कितना किसा बेंडिक मॉमेंट होगा तो सपोर्ट के बास बेंडिक का तक है वह support के पास बेंदी मुमेंट निकल के आता है वह डबूल रस्क्वेर बाइं डेल निकल के आता है और यहाँ पर जो की मिड़ पर होता है। इस इस बीम के सेंटर पर किसका सी नाम देते हैं यहां पर किया आता है वह ड़ूल्ट स्काईर भाई ट्विटिफोर निगल कारता है तो यह रहा है इसका ब्यार्टी यहां पर निगेटिव मॉमेंट है होग और यहां पेस्ण हृग को हैं यहां पहीं कि इसके बाद आगा है कि तो आपको तीन हिंज बनाने हैं यहां पर भिटन को निए ताकि आपको याद रहे हैं फिन कि हम पर दॉसके बार तो तीन हिंज हमेसा maximum moment पर जो hing bypassy बढूकAR औहुअ है क्यों की हिंज Bears बनने के लिए वहां पर HDC के बराबर होना चाहिए MP के बराबर होगा वहां प begitu मैं मुंट तब जाकर आप यहां पर ह löकरव है तो दो having यह सबसे जो मैक्सिमम मेंगा होता है उसके बाद ही हींज बनेगा या तो सबसे ज़्यादा दिखा जा देघागा और कहां है सबसे ज्यादा बेंदिंगोंट देखा जा तो करें एक चीज और दिखाई दे रहा है कि सपपोर्ट के पाश सपोर्ट के पास tapi पर bas तो यह थीक है हिंज बोलता है कि चलो हम दुनों जगह बनेंगे हम तो यहां बनेंगे ही बनेंगे यहां पर बनना ही पड़ेगा क्योंकि यहां भी सेम बेंडी मुमिंट है तो जो हमारा पहला दो तीन में से डिवाइड कर दिजेगा जो मारा पहला दो दो हिंज होने वाले ह हैं तो वह दोनों हिंघ धियान दीज कि यहां जो magnitude का वह स्यमें निकल कि आ रहा है एसलिए यह दोनों इस बनेंगे वह सईमलटेनिएस बनेंगे ठीक है यह दोनेंग बनेंगे इसके बाद क्योंकि bending moment इससे आधा है मतलब यह जो bending moment है center का यह इसके आधा है तो इसको बनने में time लगएगा मतलब यह bending moment तो पहले MP पे पहुँच चुका क्योंकि यह बहुत ज्यादा है उसके बाद जब रोल को फर्दर बहा रहा रहे हैं तो यह bending moment अब MP पे रीच करने वाला second bending moment होगा जो MP पे रीच करेगा तो इसके बनने के बाद second bending moment यह होगा जो MP पे रीच करेगा अब कैसे करेगा उसके बारे में भी आगे देखेंगे लेकिन हमको यह पाचल चुका है कि दो हिंज यहां सबसे पहले बनने हैं तीसरा हिंज चाहें कहीं बने पहल आटर Mic बनेंगे ता हमको यह पाचल जोगा कि है यहां बनेगा और एक हिंज यहां बनेगा अब दो हिंज बने के वाल आकप का पाता है कि fixed beam की जो हमारा degree of static determination निकल के आई थी, वो किदे निकल के आई थी, दो निकल के थी, अब कहने का मतलब कि जब load बहाते बहाते ऐसे जगह पे पहुच गया है, कि इसके अंदर दो हिंज का formation हो चुका है, तो क्योंकि इसके degree of static determination भी दो है, इसका मतलब दो हिंज बनने के बाद यह structure determinate हो गया, determinate कहने का मतलब यह एक simply supported, simply supported क्या था, simply supported beam एक determinate structure है, कहने का मतलब उस structure में ऐसे कोई मतलब तीन ही reaction निकल के आएंगे, तीन reaction, तीन equilibrium question से find out किये जा सकते हैं, तो इसका मतलब यह एक determinate structure में तबदील हो जाएगा, कहने का मतलब यह एक simply supported beam में तबदील हो जाएगा, उसके बाद जो इसका bending होगा, वो as a simply supported की तरह ही होगा, तो वो भी आगे देखेंगे, लेकिन इस से अभी तक के conclusion से, अभी तक के bending moment से, अभी तक के सारी बातों से, यह पाया चला, कि हमारे जो सबसे, जो पहले bending, पहला दो हिंजज बनने वाजे हैं, वो दोनों support पे बनने वाले हैं, और दोनों एक साथ बनने वाले हैं, तो चलिए, एक काम करते हैं यहां पर इस bending moment को यहां पर मारकाउट करते हैं अब यहां पर support A के पास bending moment और आएगा क्योंकि यहां पर हिंज का formation हो चुका है क्योंकि सबसे maximum यहां बथा अब बताएं यहां पर हिंज का जो फर्मेशन हो चुका है अब यहां का जो बेंडिंग मोमेंट होगा जिस पर हिंज का होने का मतलब यहां पर कौन सा मोमेंट क्या होगा यहां पर यहां पर बेंडिंग मोमेंट को एंपी के बराबर हो जाएगा और यहां पर बेंडिंग मोमेंट होगा वह भी तो इस्तरीक से समझेगा इस तरी से लेट किजेगा चलिए और देखते हैं है और इसके बाद हम लोग वैसे लुट को find out करते हैं जिस लोड पे यह दो हिंजेज बन रहे हैं अच्छा एक चीज़ और अपके कमपट्रीटिव एक्जाम में कभी-कभी यह पूछ लिया आती हैं क्योंकि यह फिक्स सपोर्ट था फिक्स बीम था इसलिए यहां पर एक यह बेंडिंग मोमेंट भी मैंने ड्रॉ किया है इसलिए एक चीज़ बतान तो टाइमस दी पोजेटीव बेंडिंग मोमेंट दिखाई दे रहा है क्या तो यहां पर इस केस में एस्पेसली एक ट्रीम का केस है क्योंकि यहां पर बिमडी बनाया अखाइज लिए इसलिए डिका दिया क्योंकि कभी-कभी एक्जाम स्वेड़िक पूछ जा रहता है कि यहां बाइब कर सकते हैं यहां बेंडिंग मोमेंट के दूगना है चलिए तो आगे हम लोग फुर्टर के सकते हैं रखेंग सब्सक्राइब करें तो उन बातों कि यहां पिलिक से थे हैं ताकि आप दिमाग में उस चीज को आप notes को बना रहा हैं तो उस चीज को नोट कर लिए और उसी को हमेशा के लिए रिटेन करें चलिए तो डाइट लिए फिगर तुमेट चुका है लेकर फिर भी डाइट लिए पर लिए ते हैं हम लोग तीन चीज को फाइंड आट करेंगे अब से पहली बात सेक्वेंस ओफ हिंज फॉर्मेशन देकि यह सब लिखवार है यह डिलेक्टली एक्जाम्स में पूछ लिया आते हैं तो इन चीजों को आप याद रखिएगा सेक्वेंस का है हिंज बने के सब्सक्राइब क्योंकि चुक्कि यहां पर लिएगा सिंस निगेटिव बेंडिंग पेन्द बंटेन मोमेंट हैं नेगटिव बेंडिंग मौमेंट मेंटिंगमन लिए क्योंकि दोटमेंद-zet in negating मारी से तो नेगटीव इन बेंडिंग मोमेंट इंड और उसे इसलिए सोर्ष ऑक हमारी से किन अ legitimate क्योंकि विर्द की बडावर है और जियान है प्रोजिभी बै तू हिंजेज विल फॉर्म एट ए एंड बी साइमल सेमल्टनियसली वो ए और भी पर साथ साथ बन रहे हैं क्योंकि बेंडिंग मोमेंट हमारा क्या है निगेटिव जो ज्यादा है वो इक्वल भी है साथ में तो इक्वल होने के वैसे बेंडिंग मोमेंट को साथ ही बनना पड़ेगा और कोई अपसन नहीं उसके पास उसके और उसके मान आपको लोड को और बहना पड़ेगा तसरह हीं तीसरे हिंज को बनने के लिए क्योंकि अभी भी इस्ट्रें मेकनिजम में नहीं गया है वह श्रुट्ट्र फेल नियों होगा है अभी इस्ट्रेंट है और रजिस्ट कर रहा है बिल्कुल तो इस्टेबल स्ट् कि एट सी सी पर बन जाएगा सो यह सी जो डिक डाइग्राम नहीं आपासी जो कमीड पॉइंट हो आप तो थार्ड हिंज विल फॉर्म एट सी एंड मेकनिजम कि अकर उसके बाद हमारा मेकनिजम माकर कर जाएगा तो इन चीजों को ध्यान रखिएगा यह सेक्वेंस अभी अब क्योंकि हम पता है कि आज कि अभी के बाद से तो हमारा टॉपिक होगा वह थासा लिटली हाड होने वाला है तो इन चीजी को धान में अभी और भी आगे यह पहला पॉइंट था जिस चीज को हम लोगे हम लोगे को इसमें नोट आउट करना है में इस चीज को नोट आउट करना है उसके बाद अभी कुछ कुछ चीजे और हैं जिनको फाइंड पर पूछा जा सकता है क्योंकि नॉर्मल निये कि सिर्फ एक हिंज बनना है और हिंज का सेक्वेंस है तो दो हिंज बने पहले उसको तीसा हिंज बना तो सबसे पहले आपको सेक्वेंस ऑफ हिंज पर कूछ सकता है कि सेक्वेंस क्या होंगे हिंज बनने के दूसरा वह कौन सा लोड है जिस लोड पर दो हिंज बने वह कौन सा लोड है जिस लोड पर दो हिंज बने ये भी पूछ सकता है आप से तो चलिए सेकंड जो पॉइंट है हमारा वो यही है तो फीपॉइंट जो है कि लोड एट वीच के तू हिंजेश वह कौन सा लोड है जिस पर दो हिंजे जो प्लास्टिक हिंज बन रहे हैं वह दो हिंजे किस लोड पर बन रहे हैं तो यह निकालना बहुत अथान है पहले ही रिसक इस कर चुक़ें लेकिन पिर भी चलिए फिर दूबारा से क्योंकि ये केस बना के दिखा हमारा यह बेंडिंग मोइंड पता था कि यह बेंडिंग मोमेंड कि इनकल निकल थे बेंडिंग इंड ऑड़ में 9 तो hogging कर सकते हैं या तो फिर दूसराई theta था तो theta से कैसे देजिया क्योंकि यह बी पे यूदियर लग रहा है कोी लोड लग रहा है तो यह लोड इसमनी хоч किया कराएगा तो फिंदेनसी है इस साइड में है तो फिता का ना लोग् holistic Аurgical लोगिकल दो सकते हैं ईसकी है अब बेंडिंग ऑगी है होगी होने के वैसे इसके इसके धायक्षन को एंटी क्लोकोल होना पढ़ा क्योंकि आप लेस्ट आइस से तो चलिए हम लोग यहां से उस लोड को निकालते हैं जिस लोड पे तो हम लोग इस चीज से यहां से यह इस कंसेप्ट को उठाते हैं तो इस कंसेप्ट को जब उठाएंगे यहां पे तो यह क्या निकल के आता है हमारा एंपी किसके बराबर निकल के आता है तो यहां पर घंच लोड पर हमारे स्ट्रॉक्ठर हमारा क्लाप्स नहीं हुआ है और यह दो हिंज बने से स्ट्रॉक्चर हमारा ठोगया है लेकिन अभी ब्रेट हो गया है अगर लोड को बढ़ा ही गातोई हमारा वी जो बीम है उसे बड़ितर दोटेट कर रहा होगा इसका पीछ सब्सक्राइब दोटेटर रहा होगा इसका आप ध्यान देजेए को कि इसके पास ना मंड रिस्ट इस्ट है यहाप हिंज बन यह प्लास्टिक हिंज बनने के साथ ही इसके पास moment restraint नहीं है अब यहां पर moment restraint नहीं इसके पास इसका मतलब यह simply supported beam की तरह act करेगा और simply supported beam की तरह reflect करेगा तो अभी तक ये का case आपको समझ में आया तो चलिए आगे बढ़ते हैं क्योंकि अभी आगे बहुत कहानी बाकी है चलिए तो हम लोग वी पार्ट में अभी बी पार्ट के अंदर ही है जिसमें वह लोड कल्कुलेट कर रहे हैं जिस लोड पर दो हिंज का फॉर्मेशन हो रहा है तो उसके अंदर में में सा और क्या क्या हो रहा है यहां पर यह पार चलपा है तो एट और यूडियल एट यूडियल ओफ डबलू वन इसकोल डू टू ट्वेल एंपी अपन मेले स्कूर्ट इस यूडियल पे एट लोड़ अफ यूडियल इस तो हिंज इस आर फॉर्मड एंड बीम बिहेब्स लाइक बीम बिहेब्स लाइक आप सिंप्ली सपोर्टेट बीम झालि कासिंप्ली मिश्व एक विराई संपोर्टेट बीम है विथ तो सिंप्यसपोर्टेट बीम की तरह क trasx करेगा या लेकिन दिम्धा सिंप्ली सपकूर्टेट ने ये इस बात जो फिक्सट ब्मार dismut sup vboy सपाचला इंवे लेकिन यहां पर कुछ bending moment है कितने के बराबर MP के बराबर तो ध्यान देजएगा MP देखिए bending moment चाहे MP हो चाहे 0 हो जीरो bending moment कहने का मतलब वह रिस्ट्रेंड नहीं कर रहा है बिल्कुल भी moment को यहां पर rotation कर सकते हैं यह बिल्कुल रिस्ट्रेंड नहीं करेगा आपको और MP मोमेंट का मतलब भी वह होता है MP एक जी किसी बीम के बराबर हो चुका है bending moment तो अब किसी भी rotation को वह रिजिस्ट नहीं करेगा अभी वह bending moment जीरो की तरफ भी करेगा तो इस से से कंफ्यूज मत होगिएगा यह सिंप्रिस अपूर्ट इधिक तरह तो एक्ट कर रहा है कि सब्सक्राइब की तरह तो एक्ट कर रहा है लेकिन कैसे संपूर्ट इधिक तरह विट इसा सपोर्ट कि यह एसे बेंडिंग एसे अपी सपोर्ट की तरह कर रहा है जहां पर दूनों सपोर्टर पर ओंपी वेंदिंग वह गर रहे हैं तो उसकी तरह भी हैएब करेगा तो यह इंपोर्ट हाई है इस को नोट सेंटर हम लोग को देख रहे हैं क्योंकि बॉड़ी हमारा अभी भी एक स्टेबल स्टक्चर है कहने का मतलब वहां पे अभी भी मारा फिल नहीं हुआ है एक डिफ्लेक्शन हो रहा उसके अंदर एक संपोर्टेट बीम की तरह तो जो हमारा बीम है वो कैसे कर रहा है खुछ से देखिए एक बार यह बीम हमारा कुछ ऐसे एक कर रहा है यह है हमारा सिंप्ल सपोर्टेट बीम विट यूडियल डावलोन इसकल टू कितना 12 MP अपन एल Cape Kalis अंपी के बराबर I am big above efendim hmm M73 करेगा तो याद हमकुद से सूच हमको डिसे नीकालना सेंटर पर कि ढृक्ट करेंगा चै Peggy अ करेंको हम पता है एक तो हमको यह पता है कि किन वजह को रइगा पहली बात वह बिर्फिक करें किसकी वाज़ से यह य्योड यूड के वएसे यूड कर दो यह नीचे याएगा यादि सेख करेगा डिय्क्ष नमारा नीगेटीव डैक्सें में यह क्या है और यह बेंडिंग मोश्च्व करें कि वाज़ से कि एंट आटि होसं करेंगा यह चल चुका है इसके किसी पैज़िफ करनה पड़ेगा और उतने में के सब्रेक्ट करना पड़ेगा ताकि हम लोग को ओवरॉल मतलब डिफ्लेक्शन निकल पाए सेंटर पे जो कि सी पॉइंट है ठीक है तो इसको हम निवा निकालेंगे प्रिंसिपल आफ सुपर पॉजिशन से क्यों हम लोग निकालेंगे इसको प्रिंसिपल आफ याद किचे स्टेंट अब मेट्रियल में हमको अगर किसी भी बीम पे यूडियल के साथ साथ मोमेंट कर रहे हों कर दोनों सपोर्ट के पास तो उसका डायक्ट डिफ्लेक्शन निकालने का कोई फर्मूला नहीं हमारे पास हमको उसको फ्रिंसिपल आफ पर पड़ता है कहने का मतलब कि एक बार इंडिवेज्वली इस यूडियल के लिए निकाली जिस पर डाल रहा है और एक बार कि इस मॉमेंट के लिए जो इस पर एम्पी आट कर रहा है तो दोनों के डिफ्लेक्शन को ध्यान दीजे यह जो इसकिये डिफ्लेक्शन कॉज करेगा यह नीचे सैगिं के आएगा वह आपको पता होगा कितना निकल के आएगा फाइफ डबलु वन एल्टो दी पाउर फोर अपॉन में 384 याई निकल के आएगा उसी तरह इस प्लास्टिक मोमेंट जो सपोर्ट पर एक्ट कर रहे हैं इसके वैसे उपर साइद में निकल गाएगा पॉइंट सी पे वह डिफ्लेक्शन पॉइंट सी पे निकल के आएगा कि एक अब आप चीज कर सकते है क्योंकि ये सीन नीचे डिफ्लेक्शन में है और नीचे पर कि आएगा यहां पे अपर डियूक के वाज़े से और ग्लास्टीक मोमिंटे ब्राइब से निकल की आएगा तो इसका आゲा तो इसका आप डृटीडेयरल मतलब 1520 to the power 4 upon me 384 EI इसको positive मा लेते हैं तो दूसरे वाले को negative क्योंकि plus minus minus हो जाएगा और यह MPL square upon me 8EI आ जाएगा तो यह हमारा overall deflection हो गया at point C पे मतब सेंटर पे हैं तो deflection at center निकल गाएगा deflection at center क्यों निकाल पाए हम लो प्रिंसिपल को यो क्यों कर पाएं तो प्रिंसिपल आफ सी पर प्रिंसिपल यह बोलता है कि वह तभी यूज़ पायागा जब हमारा बीम elastically behave कर रहा हो तो द्यान दे जागा क्योंकि हम यह बदा चोंगे थे कि तीन हिंज बनने के बाद हमारा सब्सक्राइब कर सकते हैं तो यहां पर नोट लिएगा इस नोट से आपको यह आपको समझ में आएगा कि हम लोग निया प्रिंसिपल और से पर प्रिंसिपल और को क्यों यूज़ किया तो नोट आउट कर लिज़ेगा we used I'm a used here we used the principle of superposition to find deflection at the center of the beam q use gear because because except except the location of plastic hinge jaha jaha plastic hinge bunny hair except the location of plastic hinges the beam is still in the elastic state the plastic hinge location को छोड़ छोड़के वो सारे जो beam है हमारा भी भी elastic behave कर रहा है वो सब छोड़िये क्योंकि तीन ही का formation नहीं हुआ है इसलिए हमारा भी मभी elastic state में है तो यहां प्रिंसिपल इसलिए का formation नहीं हुआ है इसलिए सेंटर पे जो हमारा प्रिंसिपल और सुपर पोजिशन है वो यूज कर पा रहा है क्योंकि सेंटर पर जो हमारा वी मैं अभी तो यह निकाना तो बहुत असान है कितनी बार निकाल चुकर है यह ऐसा लोड है इस लोड़ पे हमारा बीन का मैकनिजम अपर कर चुका है उसके लिए हमको बीम बनाना पड़ेगा ठीक है यह हो गया यह भी हो गया और यह यूडियल हो गया एक रॉस्ट पूरे लिंध पर एक कर रहा है अब इस बाद यह डबलू नहीं है इसको यह तो डबलू यह तू बोल दीजिए या फिर डबलू यू बोल दिए क्योंकि यह को बन जाएगा मिडेय स्पैन पर अब जैसे यह बना आप इसका डिफलेक्शन कर बनाईए कि कैसे डिफलेक्ट करेगा प्लास्टिक मेकनिजम होने के बाद इसका डायक्तली रिजीद बोरी रोटेसन होगा और यह बीम ऐसे डिफलेक्ट करके ऐसे आजाएगा कहने का मतलब जब इसका थीटा को देखेंगे तो यह थीटा एक यहां देखने को मिलेगा एक थीटा यहां देखने को मिलेगा और एक थीटा यहां देखने को मिलेगा इनके डियक्शन और यह थीटा कैसे आते हैं इसके बारे में अल्रेरी जिक्र कर चुके हैं तो हम लोग इस इस मेंबरं को डायकर डायरीज्जिस करें जैसे पिछले लक्षर ने तुके हैं इस मेंबर को डायकर लिची कि वहाई कि इस जब इसके वह यह आहब लोड चकर रहा होता और इसका प्लास्टिक मेकनिजम नहीं हुआ होता यह बोडीश्ट यह फिलेक्शन इस और हमको पता है कि जहां भी हमको पता है कि जहां भी हिंज बनता है वहां पर प्लास्टिक मोमेंट होता है तो जहां भी हिंज बनता है वहां पर प्लास्टिक मोमेंट होगा यहां भी हिंज बनेगा वहां पर प्लास्टिक मोमेंट आ जाएगा और वह प्लास्टिक मोमेंट का करेगा है एक यह यद्याल है इसलिए इंटेंसिटी को किसे उडियो के वर्ग को निकालना करने आपको बताया है किसले लेक्टर में टोuting करा रहा है है कि यूदिल के वाय से वर्क iation रिकालते हैं उसके काम को तो योड्ल को औन निकालने के लिए उस लोड के इंटेंसेटी मतलब के इंटेंसीटी कितशिंहें डाबलो यू तो triangle का height, मतब यह निकालना पड़ेगा आपको, तो यह कितने निकल के आजाएगा आपको पता है, क्योंकि यह symmetrical section है, तो यह यह L by 2 है, यहाँ पे L by 2 है, और यह भी L by 2 हो जाएगा, यह L by 2, L by 2 हुने के वैसे, यहाँ पर theta आपको पता है, यह थीटा है तो L by 2 into theta और L by 2 into theta दोनों triangle से same निकल के आएगा इसलिए हम इसको directly mark कर देते हैं L by 2 into theta तो triangle य्यायर निकालने के लिए triangle का base का length, 1 by 2 into base length into higher. तो 1 by 2 into b into h करेंगे तो इस triangle के ये निकल के आजाएगा और उसको उसके लोड के intensity से multiply कर देंगे तो वो total UDL का work निकल किया जाएगा total UDL का काम कितना होगा W मतलब उसका intensity into strangle के area मतलब कि 1 by 2 into उसका पूरा length मतलब यह L और into उसका height तो height कितना है L theta by 2 этим यहीं करेंगें इंटरलबाक करेंगें इंटरल वाक करेंगे जहां-जहां अब इंपि आ रहागा वहर जग़ा montry को सब्सक्राइगा यह काम करेंगा यह अनलों कर रहा होंगा यह tuan kirk offers कर dwak और यह एंपी भी ठीटा को रेजिस्ट कर रहा है तो ठीटा ठीटा कर जाएगा जब यहां पर निकालिएगा तो यह आएगा W U L स्कॉायर अपन में 4 इक्वल टू यह आजाएगा 4 MP और यहां से जब W निकालिएगा तो W U आ जाएगा 16 MP अपन में L स्कॉयर तो यह इंपोर्टेंट है यह फाइनल वह फाइनल कोलैप्स लोड है जिस लोड पे हमारे वीम का फाइनली कोलैप्स होगा तो ध्यान दीजेगा यह उस लोड से ज्यादा निकल के आया जिस लोड प निकाल भूड हो हुए ताव जाके तीसरे हिंज का फार्मेशन होगा तो यह लोड उस लोड से जयादा निकल के जाएगा क्योंकि वो लोड केप्स लोड नहीं था वो लो वैसा लोड था जिस लोड पे घल यह freedoms ब्ल法 नमसा मारे घ्यर